हाई दोस्तों मैं अमरूत देश्मुक आपका बॉकलेट गाए आज दशेरा है आपको दशेरा के बहुत-बहुत शुपकामना है तो इसी सुन्दर दिन पे हम कुछ अच्छा सिखने वाले है स्टीफन कौवे का नाम तो हम सब ने सुना है उन्होंने इथियास में सबसे बिक किताब का नाम था और थर्ड हैबिट पे पूरी एक किताब स्टीफन कौवे ने लिखी है इसमें से एक आइडिया मुझे इतनी पसंद आई इसलिए मैंने सोचा कि क्यो ना आपको इस वीडियो के जरी आपको बताया जा अक्सर हम अर्जंट और इंपॉर्टन ये दो हम अगर कोई काम प्लान नहीं करते है या उसको प्रोक्राशनेट करते मतलब आज का काम कल को ढखेल देते तो वह एक दिन अर्जंट बन जाता है इसका मुतलब यह ने कि वह इंपॉर्टन होता है फॉर एक मेने के बाद है मैं बोलता हूं भरूंगा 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 आजा नक से वह डिवड़े टा जाती और हमको लगता कि वह अर्जंग भी है और इंपॉर्टन बी है अलाकि एक मने पहला कर आ कर मैं उसको प्लैन करता तो वह कभी भी अर्जंट नहीं होता हाला कि वह इंपॉर्टन है वैसे कई Vodafone के bills रहते है, कुछ crisis होते है, deadlines होते है तो उन्होंने चार quadrants बनाया है और आपके studio list जो है सब काम आप उस चार quadrants में बाठ सकते हो तो मैं यहाँ चार quadrants बना रहा हूँ आपके लिए इसको बोलेंगे यहाँ quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3 और quadrant 4 इसको हम नाम देंगे urgent, इसको बोलेंगे not urgent, इसको बोलेंगे important और इसको बोलेंगे not important पहले बात करते है quadrant 1 यानिकी urgent and important इसमें कौन से काम आएंगे तो आपके crisis वाले, जैसे किसी का accident हो गया और अचारणक आपको उनके लिए help करनी है तो obviously सबसे पहले preference को देना है, बाकि सब काम आपको हटाना है क्योंकि सबसे पहले important है हमारी जान, जान है तो जहान है फिर deadline वाले projects, आपको कल project खतम करना है, deadline है किसी का meeting के लिए presentation बनाना है तो यह सब काम इसमें आजाते है, जो urgent भी है और important भी है उसके बार आता है quadrant 2, जिसके बार में मैं बात में बात करूँगा एक वज़ा है कि मैं उसके बार में अभी नहीं बात करूँगा सिधा जाते है quadrant 3 में, urgent and not important इसके बार में हम काफी detail में बात करेंगे urgent भी urgent है लेकिन important नहीं है phone calls, अभी ये phone calls office के हो सकते है, personal हो सकते है काफी बार हम phone पे बात करते जाते है, करते जाते है, और उसका end कहीं होता नहीं है 10 minute का call एक घंटे तक खीच लिया जाता है phone calls हमको अच्छे तरह से manage करना है क्योंकि वो important नहीं है और कभी-कभी urgent हो सकते है meetings आए दिन हम सिर्फ meetings fix करते हैं without agenda, which is very dangerous अगर आपको clear पता नहीं है कि meeting में क्या होने वाला है तो meeting conduct करने का कोई पाइदा नहीं है at the same time, always begin with an end in mind ऐसे ये author कहते है meeting शुरू करने से पहले आपको वो कब खतम करना है, ये भी बहुत जरूरी है क्योंकि इंसान को बात करने को बहुत पसंद है, meeting में जो लोग है वो बाते करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे और आधे meeting की, आधे घंटे की meeting, डेड़ घंटे तक चल सकते है हला कि वो जो important और महत्व पूर्ण जो काम है उसे 15 मिनिट का हो सकता है, तो ये बहुत जरूरी है कि urgent meetings which are not important इसको short रखो और उसका end time clear करो, दूसरा example में दे सकता हूँ कि वो urgent है, लेकिन important नहीं है, हम सब को पसंद है, वो है shopping, shopping, shopping हम को सब को पसंद है, क्या वाकई इतना हम जो time देते है shopping को, क्या वो जरूरी है, तो actually shopping is not a very important part of our life, लेकिन हम सब को पसंद है, इसलिए हम करते रहते है, shopping में भी दो तरीके हो सकते, एक तो shock वाला shopping, और दूसरा है जो जरूरत है, grocery shopping, रोज जो खाने पीने का सामान, व अब author बोलता है कि यह जो quadrant 3 के जो काम है, उसको आप या तो automate करो, या delegate करो, तो इसको मैं बोलता हूँ, the quadrant of automation और delegation, अब ही आपको bills भरने है, हम कई तरह के bills भरते है, life में, वोड़ा फुन का bill होता है, आपका gas का bill होता है, electricity का bill होता है, पाने का bill होता है, insurance premium होते है, car insurance premium होते है, internet की वजए से, technology की वजए से, इन सब को आप automate कर सकते हो, अगर आज के तारिक पे आप line में खड़ा रहे के bill payment कर रहे हो, तो हम सबसे बड़े बेवकूफ है, आपको online की मदद लेके, उसको fast करना है, जिन्दे की bills पे करने के लिए नहीं है, definitely नहीं है, नहीं पसंदे की मैं 15 minute भी bills पे करने के लिए मेरा life बरबाद करूँ, तो जितना हो सके उसको आप automate करो, मैंने मेरे सब bills को auto debit की facility दे दी है, वो जब भी वो bill आएगा, अपने आप मेरे banker को जाएगा, और वो अपने आप मेरे account में से debit होगा, देखो, 5-10 रुपे को save करने के लिए हम हमारा एक घंटा बेस नहीं कर सकते, आप सब को automate करो, अगर automate कर नहीं चाहते हो, तो at least online payment करो, लेकिन online में खड़ा रहके physical bill payment करना, आज के तारिक में तो मुझे sense नहीं लगता है, तो इसलिए author बोल्डा कि इसको automate करो, अगर automate कर सकते है, तो delegate करो, like grocery shopping या fruits लेना, अब आप बोलो कि मैं तो एक आम इंसान हूँ, मैं तो नौकरी करता हूँ, मेरे हाथ के निचे तो कोई लोग है नहीं, मुझे अकेले को सब काम करना पड़ता है, ऐसा नहीं है, अगर आप creatively सोचोगे, तो आपके अंडर भी काफी लोग है, जो आपका, यह जो रोज रोज का काम है, जो आप enjoy नहीं करते, honestly, grocery में हर बार वही साबून लाना, वही detergent powder लाना, मैं enjoy नहीं करता हूँ, तो मैं उस पर एक time क्यों waste करूँ, उसको मैं delegate कर सकता हूँ, तो मैंने इसको creatively कैसे use किया है, ह हमको सब को shop में जाके खरीजना पड़ता है, तो मैंने उसके साथ दोस्ती करना शोदी, शुरू किया, काफी सालों से मैंने personal touch create किया उसके साथ, और हमारे area में, मैं एक ही इंसान हूँ, जिसको वो home delivery देता है, और मैं उसको extra 50-70 रुपया premium देता हूँ, so he's happy, घर पे home delivery दे करने के लिए, तो ऐसे काफी लोग हमारे एर्गिर्थ होते हैं, हमारा watchman, car washer, fruitpender, जो आपके society में साफसाफ़ाई करने वाले लोग, इनको महिने के 50-100 रुपया बहुत होता है, और हम जिसे लोगों के लिए ये ज्यादा महिने नहीं रखते, तो क्यों ना हम थोड़ा 500 र उनको हम automate करें, उसको delegate करें, इन लोगों के लिए 50 रुपया बहुत चीज रहती है, तो अगर मेरा fruit seller है, मुझे हर दिन एक fruit खाने को लगता है, तो मैंने उसको बोलाए कि भाई, जित्ते भी अच्छे fruits आप मुझे रोज delivery करके दो, और मैं आपको extra 50 रुपया दोंगा, he is happy to do that, और वो जो time बचता है, वो time में दूसरे quadrant के लिए use कर सकता हूँ, तो यह importance है quadrant 3 के, जो काम urgent है, लेकिन important नहीं है, इसको आप automate करो, delegate करो, quadrant 4 की बात करेंगे, इसको मैं बोलता हूँ quadrant of death, सबसे dangerous quadrant है, जहाँ पे हम सबसे ज़्यादा time waste करते है, time wasted activities कौन से है, तो facebook, whatsapp, gossiping, बहुत सरे activities है, जो हमें पता है नहीं कि हम काफी time इस पे बिता रहा है, और it is very dangerous, और statistics कहता है कि, जो लोग 60 to 80% time quadrant 4 में बिताते है, वो ज्यादा दर डिप्रेशन में चले जाते है, उनके personal life में problem रहते हैं, उनके career में problem रहते हैं, और ultimately they are considered as failures, so quadrant 4 is a quadrant 4 करना है, जितना हो सके, मैं नहीं कह रहा हूँ कि वाट्साप यूज मत करो, यह मैं नहीं कह रहा हूँ कि facebook मत, यूज मत करो, हाला कि अभी हम facebook पे है, इसका हम अच्छा यूज कर रहे है, अभी हम लोग video को दवरांग, हम quadrant 4 में नहीं है, हम actually quadrant 2 में है, क्योंग मैं 2 के दवरां, so जो time wasting काम है, वो quadrant 4 में आते हैं आपको, इसको ठीक से plan करना है, दिन का एक आधा एक घंटा दे दो, social media के लिए, gossiping के लिए, मैं नहीं करो कि यह सब गलत बात है, पर उसको जितना काम कर सकते हो, करो, अब आता है, सबसे important quadrant, quadrant 2, जिसको मैं बोलता हूँ, life quadrant, और इसमें क्या क्या आता है, तो long term planning, जो हम कभी नहीं करते, क्योंकि हमको लगता है, कि हम रोज इतना काम करते हैं, कि हमको time नहीं में प्लानिंग के लिए, लेकिन, जो successful लोग है, वो quadrant 2 में time बिदाता है, और उसका सबसे बड़ा काम होता है, long term planning, कि अगले एक महने में, छे महने में, एक साल में मुझे क्या क्या आचीव करना है, मुझे कहां जाना है, is very important, तो इसको आपको time देना है, दूसरा आता है, family and kids, इनको time देना, फिर आता है, health, देखिए, not urgent and important, कभी आपने सुना है, कोई कहते हुए, अरे, मुझे बहुत urgent काम यादा है, मुझे जि important तो है, लेकिन कभी भी urgent नहीं लगता है, लेकिन वो सबसे important चीज है, exercise करना, family और दोस्तों के साथ time बिताना, long term planning करना, आपके जो passion है, उनको pursue करना, आपको career में क्या-क्या changes लिके आने हैं, बदलाव लिके आने हैं, उसके बारे में discuss करना, उसके बारे में सोचना, ये quadrant 2 में आता है, तो देखिए कि कितने अच्छी तरीके से, कौथर ने समझाया है, urgent and important, not urgent and important, urgent and not important, not important and not urgent, तो अगर practice कर करके, आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा काम कौन से quadrant में आता है, और हमारा लक्ष ये होगा कि हम सबसे ज़्यादा time quadrant 2 में बिताएंगे, quadrant 3 को हम जि delegate कर सकते हैं, करो, और quadrant 1 की खासियत बात यह है, कि आप जितना प्लान करोगे, आपका quadrant 1 अपने आप खाली हो जाएगा, देखिए, accident, contingency, यह बहुत rare होते हैं, उसके लिए तो हमको quadrant 1 पर ध्यान देना ही है, लेकिन यह आए दिन नहीं होता है, तो जो deadlines होते हैं, जो disaster management होते होते हैं, वो क्यों होते हैं, क्यूंकि आप ठीक से plan नहीं करते हैं, अगर आप quadrant 2 को बहुत time दोगे, तो quadrant 1 में, quadrant 1 अपने आप खाली हो जाएगा, और इसमें कोई काम रहे गा ही नहीं, और quadrant 4 की बात करेंगे, तो वो तो completely waste है, इसको तो हमको इससे दूर रहना है, क्यूंक से quadrant में जाता है, तो आप इस वीडियो के पोस्ट के द्वारे मुझे पूछो, कि ये काम कहा जाएगा, ये काम कौन से quadrant में जाएगा, और definitely I'll try to reply, so thank you so much, and एक बार फिर से दशेरा के बहुत बहुत चुपकामना है, इस बुद्वार मैं कोई भी समरी नहीं देने वाला हू क्यूंकि बुद्वार के जगह पे इस बार में सोमवार को बुक समरी देने माला, क्यूंकि एक special दिन है, वो कौन सा दिन है, आप calendar चेक करके जरूर पता लग आएगा, तो इस सोमवार बहुत ही sensitive बुक है, एक disclaimer देना चाहता हूं कि जो भी author ने अपने views दिये है, वो उसके views है, और मुझे कहीं पे भी political या religious sentiment को hurt नहीं करना है, और मेरा काम है, बुक में जो knowledge है, उसको कम से कम शब्दों में आप तक पहुचाना, जरूर मिले मेरा बुक समरी सुनियेगा, मंडे को, तब तक के लिए, happy reading and let's make India read, बाई!